नमस्कार मित्रों, जयराम जी की। आपके अपने चैनल PRABHAT Talky में आपका स्वागत है। मित्रों, आज मैं आपके साथ इस एक बहुत आवश्यक जीवन में बहुत ज़रूरी चीज़ पे बात करना चाहूँगा, जो कि हमारे जीवन में, हमारे सोच में नहीं होना चाहिए। जी हाँ, इंसान की एक फितरत होती है जिसको बहुत ज़रूरी है कि उस पर वो हमेशा गौर करे और अपने स्वभाव से, अपनी सोच से उसको बाहर निकाल कर फेंके। बहुत ही आवश्यक चीज़ है ये। और मैं बात कर रहा हूँ ईर्ष्या की, द्वेष, जेलसी, जलन, ये जो ट्रेट होते हैं मनुष्य में, ईर्ष्या की जो एक, एक जो स्वभाव में जो होता है, ईर्ष्या होना, सामने की तरक्की को देख कर के जलना, ये अपने स्वभाव से हम जितना उसको अलग रख सके, अपने स्वभाव में ना आने दे, उतना अच्छा। ये तो खैर बात हो गई कि व्यक्तिगत जीवन में एक व्यक्ति को कैसा होना चाहिए, इंडिविजुअली हमारे अप्रोच में, हमारे जीवन में हमें आ, इन चीज़ों को नहीं रखना चाहिए या इनसे अपने आप को बचा कर रखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ईर्ष्या एक ऐसी चीज़ है जो सामने वाले को बाद में जलाती है, उस मनुष्य को पहले जलाकर भस्म करती है। वो मनुष्य खुद ब खुद अंदर अंदर जलता है, जलता जाता है और धीरे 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 वो बिखर जाता है, ख़त्म हो जाता है। ये एक ऐसी नेगेटिव चीज़ है जेलसी, जो आपके अपने जीवन में, आपके, आपके तरक्की में सबसे बड़ी बाधा होती है। क्यों? क्योंकि वो आपकी सोच को नकारात्मक बनाती है, नेगेटिव बनाती है, आपका अप्रोच जीवन में नेगेटिव हो जाता है। ये ऐसी बुरी चीज़ है। अब मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूँ कि मनुष्य का स्वभाव जो है वो ऐसा होता है कि उसमें अच्छाइयाँ भी होती हैं, बुराइयाँ भी होती हैं। मनुष्य में अगर प्रेम है तो मनुष्य में क्रोध भी है। मनुष्य में अगर सामने वाले के प्रति अच्छी भावना है तो उसके प्रति एक दुर्भावना भी होती है। ये, ये व्यक्तिगत है, ये पर्सन टू पर्सन है, इंडिविजुअल है।
पर भारतवर्ष में और हम भारतीयों को इसके बारे में ज़्यादा सतर्क होना चाहिए, मैं ये क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि ये हमारे सिर्फ व्यक्तिगत जीवन में नहीं, आप देखिए समाज में और और राजनीति में भी आपको ईर्ष्या बोलकर जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा आम दिखेगी। आपको दिखेगी कि ये हमारे राजनीतिक जो परिदृश्य है, जो परि, परिवेश है, उसमें भी ये जेलसी आपको आप बिल्कुल सामने देखने को मिलती है। एक पार्टी एक पार्टी का नेता दूसरे पार्टी के ने, के नेता से एक जलन की भावना, उसके प्रति एक नेगेटिव भावना, उसके प्रति नकारात्मक सोच रखना, ये बहुत आम आपको देखने को मिलेगी। और ऐसे ऐसे लोग जो जो पढ़े लिखे, खुद को एजुकेटेड और खुद को पॉलिटिकली बहुत पावरफुल समझते और है भी। एग्जाम्पल के तौर पर एक भूतपूर्व आईआरएस, एक आईएएस ऑफिसर, आईआरएस ऑफिसर हुआ करते थे, जो आज एक पार्टी के सर्वे सर्वा हैं, जिनका नाम अरविंद केजरीवाल है। आप देखें उनके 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 आँखों में, उनकी बातों में, उनके स्वभाव में निगेटिविटी, जलन, ईर्ष्या, डाह जिसको कहें, वो इतना कूट कूट कर भरा हुआ दिखता है दूसरे किसी नेता के प्रति या दूसरे पार्टी के आ, के एक आ, नेता जो हैं उनके प्रति। आप आप आ, अगर केजरीवाल को देखें तो उनके भाषण में, उनकी बातों में नरेंद्र मोदी के प्रति जो जो जलन की भावना दिखती है, और किस स्तर का, किस लेवल का, और वो ex government servant, IRS, I बड़े ऑफिसर रहे हुए हैं, और उन्होंने अपने उस नौकरी से त्यागपत्र देकर के राजनीति में कदम रखा।
अच्छा, मैं ये बात इसलिए भी कह रहा हूँ कि ये जो हमारे आ, समाज में और जिनको हम देखते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, जो जो बहुत इन्फ्लुएंस रखते हैं सोसाइटी में, जब हम उनको देखें और उनके अप्रोच में हम इस तरह की, उनके स्वभाव में हम इस तरह की नेगेटिविटी देखें और आम जनता देखती है, तो आम जनता को क्या लगता होगा कि ये सही है, अरे ये अप्रोच सही है, देखो कितना बड़ा आदमी बन गया वो केजरीवाल, देखो कितनी बड़ी नेता है सोनिया गांधी, देखो कितने बड़े युवा नेता हैं राहुल गांधी। पर आज जो आज जो राजनीतिक परिदृश्य है, इसमें आप देखें तो ये लोग इतने ज़्यादा नकारात्मक हो चुके हैं, इनमें इतना नेगेटिविटी है, इनमें इतनी जेलसी की भावना है आ, दूसरे नेता के प्रति जो आज हमारे देश को को लीड कर रहे हैं और जो अच्छा काम कर रहे हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी, उसके प्रति जिस तरह का डाह, जिस तरह की नेगेटिविटी दिखती है, ये आम जनता पर क्या प्रभाव डालती होगी? राजनीति में और नेता जो है, नेता को जनता देखती है, सीखती है और उनके जैसा बनना चाहती है, फॉलो करती है, राइट? तो ये जो बड़े-बड़े नेता हैं जो खुद जलन के और ईर्ष्या के मारे, जिनसे जो दूसरे किसी नेता के के के, के पॉपुलैरिटी के, उनकी लोकप्रियता को बर्दाश्त नहीं कर सकते, और क्योंकि वो बहुत लोकप्रिय, क्या आ, मैं आपसे पूछता हूँ दोस्तों, और मैं आपको एक चीज़ इसके साथ साथ कहना चाहूँगा कि ये आपका अपना चैनल है मित्रों, इसको सपोर्ट करना आपका कर्तव्य है, आपका धर्म है। इसलिए मेरे इस चैनल को आप ज़रूर देखें, इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने मित्रों को बताएं, और आपका ये जो ताकत है, आपकी जो शक्ति है, वो हम तक पहुंचाए, ताकि हम और शक्ति के साथ और, और मजबूती के साथ काम करते रहें और आप तक पहुंचते रहें, राइट? और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो वापस आते इस बात पे, ये मैंने बहुत, मेरे मन में ये बात आई और मैं बहुत मजबूती से ये बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि जो बड़े-बड़े सो कॉल्ड नेता हैं हमारे देश के आज के राजनीतिक परिवेश में, और जब वो खुद इतने छोटे हैं मन से, दिल से, जिनमें इतनी नेगेटिविटी है, जिसमें अगले आ, आ, सामने वाले नेता के प्रति या, या सक्सेसफुल लोकप्रिय देश के प्रधानमंत्री के प्रति इस तरह का जेलसी की भावना हो, तो जनता तक क्या संदेश पहुंचाते हैं? जब खुद वो अपनी ईर्ष्या को आज तक नहीं कंट्रोल कर पाए, ये पूरी, पूरे पूरे भारत में आज मेरे ख्याल से छोटे छोटे बच्चों को भी ये बात समझ में आती है कि हमारे देश में इस वक्त एक बहुत ही लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं, जो सिर्फ भारत में नहीं पूरे विश्व में बहुत लोकप्रिय हैं, बहुत पावरफुल हैं, बहुत सक्सेसफुल हैं, बहुत पॉपुलर हैं। और ये जो दूसरे नेता जो विपक्ष वाले हैं वो उनके सामने कहीं नहीं ठहरते, तो अंदर से उनके अंदर से एक जलन की भावना इतनी तीव्र निकलती हुई दिखती है कि वो आ, को आम जनता भी देख के समझ सकती है कि इनका जो है नरेंद्र मोदी के प्रति दुर्भावना है, पर्सनल ग्रज है, और वो देश को लीड करना चाहते हैं। वो एक अपने स्तर पे एक, एक आवाम को वो लोग का नेतृत्व करते हैं, तो अपनी आवाम जो उनके वोटर्स हैं, जो उनको सपोर्ट करते हैं, उन तक कैसी आ, क्या संदेश पहुंचा रहे हैं, क्या बता रहे हैं कि हमारे जैसे तुम भी जलनखोर बन जाओ, तुम भी ऐसे नेतागिरी करना है तो मतलब ईर्ष्यालु बनो, तो मतलब जनता भी वैसी बनेगी ना। तो क्या इनका ये दायित्व नहीं है कि पहले तो अपने स्वभाव में से इन चीज़ों को निकालो। अगर एक प्रधानमंत्री हमारे देश का लोकप्रिय है तो है, जनता उसे पसंद करती है तो करती है, सच्चाई है। जब दुनिया उसको एक्सेप्ट करे तो आप क्यों नहीं कर सकते? जब आप खुद इसको जब एक्सेप्ट नहीं कर सकते, आप खुद अपने ईर्ष्या और जलन में मर रहे हैं, तो आप जनता को क्या अच्छा देंगे? फ्रेंड्स, फूड फॉर थॉट, हमें भी सोचना चाहिए इस पर। और ऐसे लीडर जो समाज के, जिसको समाज लुक अप करती है, इन, इनके जैसे तो बिल्कुल नहीं बनना चाहिए। ये मैं कह रहा हूं कि आप लोकप्रियता को अगर सामने एक अच्छे नेता की लोकप्रियता को अगर आप हजम ना कर सकें तो आप समाज में अच्छा क्या देंगे? आ गए आप नेतागिरी करने, समाज को लीड करने। तो जलनखोरी जो चीज है ना, वो बाहर सामने वाले को तो बाद में जलाती है, पहले आपको जलाकर खाक कर देती है। इसलिए जलनखोरी से, विद्वेष से, ईर्ष्या से अपने आप को हमेशा बचा कर रखें और अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें हमेशा, ना कि सामने वाले की तरक्की से जले और जल जल कर सड़ कर मर जाएं। ऐसा कभी नहीं बनना चाहिए। दोस्तों, अगली बार फिर एक नए टॉपिक को लेकर आपके सामने आऊँगा। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों तक पहुंचाएं और फिर हम मिलते हैं। जय मां भारती।